नमस्कार दोस्तों, मैं Rahul Patel, director of Softamo education services private limited, फिर से आपका एक बार स्वागत करता हूँ Softamo की ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के ऊपर। हर बार की तरह इस बार भी कुछ नए विषय के साथ आपके सामने उपस्थित हो रहे हैं। आज का जो हमारा विषय है यहाँ पे NEET के एग्जाम के रिगार्डिंग है। जो NEET के बारे में जो भी रूमर फैल रहा है मार्केट के अंदर, उसका एक्चुअल रियलिटी क्या है वो सामने आपके सामने लेके आ रहे हैं हम लोग। लेकिन ये वीडियो शुरू करने से पहले आपसे मेरा निवेदन रहेगा कि आपने अगर ये चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो, सब्सक्राइब ज़रूर से कर ले ताकि आने वाले दूसरे वीडियो के भी बेनिफिट आपको मिल पाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते बात NEET की एंट्रेंस एग्जाम के बारे में, NEET यूजी के बारे में। काफ़ी सारे नए नए लेटर्स आ रहे हैं इस बार। इस बार का साल ही थोड़ा डिफिकल्ट नहीं, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट बोल सकते हो NEET के मीन्स के मेडिकल के स्टूडेंट के रिगार्डिंग। रीज़न एक ही है कि जो बच्चों का एग्ज़ाम जो मई महीने में होता था वो ऑलरेडी डिले चल रहा है और डिले होने के बावजूद भी वहाँ पे कोई भी क्लियरिटी नहीं आ रही थी। लेकिन अभी फाइनली आज वो क्लियरिटी यहाँ पे आ चुकी है, जबकि यहाँ पे हॉल टिकट देने का एनटीए बोर्ड ने अनाउंसमेंट कर दिया है। उसके अंदर कुछ भी नहीं करना है आपको, आपका वहाँ पे डिटेल जो फिलअप करना है वो डिटेल आपका जैसे फिलअप करेंगे आप, वहाँ पे आपका रोल नंबर मांगा जाएगा, यानी कि एप्लीकेशन नंबर, आपका पासवर्ड जो आपने किया होगा असाइन, वो पासवर्ड आपको डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है, और नीचे जो दिया गया है सिक्योरिटी पिन, वो सिक्योरिटी पिन वहाँ पे ग्रीन कलर में जो लिखा हुआ है वही देख के आपको वहाँ पे टाइप करके सबमिट करना है। इतना करने के बाद आपको वहाँ पे आपका हॉल टिकट अवेलेबल हो जाएगा। दूसरी अगर हम लोग बात करेंगे, दूसरा एक जो सर्कुलर घूम रहा है मार्केट में, जिसके बेस पे लोगों को गुमराह किया जा रहा है कि NEET की फॉरेन कंट्री के लिए कोई रिक्वायरमेंट नहीं है इस साल से, जबकि वो लेटर ठीक से आप अगर पढ़ेंगे तो वहाँ पे एक लाइन में मेंशन किया गया है कि अगर आप इस साल अब्रोड में जाते हो, विदाउट NEET जा रहे हो और कोई यूनिवर्सिटी आपको एक्सेप्ट कर भी रही है, ज़्यादातर यूनिवर्सिटी तो मना ही कर देगी विदाउट NEET आपको लेने के लिए, लेकिन अगर आप कर रहे हो तो आपको इस साल नहीं तो नेक्स्ट ईयर जो भी NEET का एग्जाम लिया जाएगा वो आपको क्वालिफाइड करना आवश्यक है, otherwise it's your own risk. ये चीज़ वहाँ पे मेंशन की गई है। तो कोई भी अगर आपको गुमराह करने को ट्राई करता है तो गुमराह होने की ज़रूरत नहीं है। अभी का आपका फोकस होना चाहिए सिर्फ NEET के एग्ज़ाम के बारे में। अभी काउंटडाउन भी आप काउंट करेंगे तो करीबन 20 दिन जितना टाइम आपके पास बाकी बचा हुआ है, जहाँ पे आप खुद को अच्छी तरह प्रिपेयर कर सकते हो। वैसा नहीं कि आप प्रिपेयर नहीं कर सकते, आप खुद को प्रिपेयर करें और NEET में ट्राई करें कि एटलीस्ट क्वालिफाइड हो जाए, यानी कि आपके हर एक डोर आपके लिए ओपन रहे। अगर आप NEET क्वालिफाइड नहीं हो पाएंगे तो आपके लिए कहीं पे भी MBBS में एडमिशन लेने का ऑप्शन अवेलेबल नहीं रहेगा, ना ही इंडिया के अंदर ना ही अब्रोड के अंदर। एवं इंडिया के अंदर दूसरे जो कोर्सेज है वहाँ पे भी NEET आवश्यक है। तो NEET को कभी भी लाइटली लेना ज़रूरी नहीं है।
उसके अलावा अगर देखेंगे ये हॉल टिकट तो हो गया है, लेकिन एक डर रहता है माहौल की वजह से यहाँ पे कि यहाँ पे जो NEET का एग्ज़ाम लिया जाना है और वहाँ पे कोरोना का भी डर है लोगों के दिमाग में। तो NTA ने एक पूरा गाइडलाइन यहाँ पर रिलीज़ किया गया है जिसका आज से ही अमल शुरू होगा। आज से that means आज जब आप हॉल टिकट डाउनलोड करेंगे तो हॉल टिकट के अंदर आपको पहले थोड़ा चेंजेस देखने को मिलेगा। चेंजेस में क्या रहेगा? तो चेंजेस में सबसे पहला क्या रहेगा कि स्पेसिफिक जो सोशल डिस्टेंसिंग के रिगार्डिंग या जो भी नॉर्म्स है वहाँ पे मेंशन किया होगा। तो वो कि 2 बजे का एग्ज़ाम का टाइम है लेकिन आपको हाजिर होना है 11 बजे से शुरू हो जाएगा। आपको एक स्लॉट दिया जाएगा, एक एक स्लॉट में 20-20 बच्चे होंगे, 20 गर्ल्स 20 बॉयज़ के हिसाब से वहाँ पे डिवाइड किया गया होगा आधे आधे घंटे के ड्यूरेशन के हिसाब से, और उस हिसाब से आपको वहाँ पे हाजिर होना है। जैसे आप वहाँ पे पहुँचेंगे तो आपका पहले तो वहाँ पे थर्मल स्कैनिंग किया जाएगा। हर एक गेट के ऊपर थर्मल गन अवेलेबल रहेगा जिससे आपका टेम्परेचर टेस्ट किया जाएगा। टेम्परेचर चेक करने के बाद अगर आपका टेम्परेचर पर्टिकुलर जो मार्किंग है उससे ज़्यादा चला जा रहा है, यानी कि 99 से ऊपर चला गया, तो आपको वहाँ पे एक अलग रूम में बिठाया जाएगा और वो रूम के अंदर आपको 15-20 मिनट बिठाने के बाद फिर से टेम्परेचर आपका मेज़र होगा और वहाँ पे फिर से वही टेम्परेचर आ रहा है तो फिर आपको एक ही रूम में अलग से बिठा के वहाँ पे एग्ज़ाम आपकी कंडक्ट करवाई जाएगी। दूसरा जो यहाँ पे चीज़ रहेगा, जो चीज़ें आप अंदर ले जा सकते हो उसके अंदर ज़्यादातर इस बार आपको जो चीज़ें अलाउ होगी जिसके अंदर आप मास्क पहन के जा सकते हैं, आप वहाँ पे हैंड ग्लोव्स भी पहन के जा सकते हैं, लेकिन मास्क आपको निकलवाया जाएगा वहाँ पे सिक्योरिटी गेट के ऊपर आपके आईडी के साथ आपका फेस वेरीफाई करने के लिए, और वहाँ पे आपको दूसरा मास्क और हैंड ग्लोव्स वहाँ पे फिर से प्रोवाइड भी किया जाएगा। जो वहाँ पे स्टाफ रहेगा उसकी ड्यूटी के अंदर, जो बिल्डिंग के अंदर आप एग्जाम देने जा रहे हो, बिल्डिंग को 2 बार सैनिटाइज किया जाएगा। बिल्डिंग that means उसका फर्श से लेके उसका सीलिंग है, उसके दरवाजे, दरवाजे के हैंडल है, आपकी जो सिटिंग एरिया है, हर एक जगह को सैनिटाइज किया जाएगा एग्जाम से पहले। जो मास्क और आपको जो हैंड ग्लोव्स दिया गया है, एग्जाम खत्म होने के बाद बाहर एक डस्टबिन रखा होगा, वो डस्टबिन के अंदर आपको वापस से डाल देना है। वहाँ पे पूरी एग्जामिनेशन सेशन जो रहेगा उसका वहाँ पे वीडियो रिकॉर्डिंग हर बार की तरह वहाँ पे अवेलेबल रहेगा। आपको जो चीज़ें अलाउ की जा रही है उसके अंदर आपका जो ट्रांसपेरेंट एक बॉल पेन चाहिए आपको, शूज़ आप नहीं पहन सकते, उसकी जगह पे सैंडल या स्लीपर आप पहन सकते हो। जो कपड़े आप पहन रहे हो हाफ स्लीव के पहनने कंपलसरी, तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। उसके अलावा सैनिटाइज़र की 50 ml की मैक्सिमम, उससे ज़्यादा बड़ी बोतल आपको अलाउ नहीं की जाएगी। और एक ट्रांसपेरेंट वाटर बॉटल, अगर आपको पानी ले जाना है तो खुद का पानी ले जाने के लिए अलाउ किया जाता है। तो इतनी चीज़ें आपको खास ध्यान में रखनी है। तो अभी ज़्यादातर किसी भी बात पे गुमराह होने की ज़रूरत नहीं है, आपको खुद से अभी खुद को प्रिपेयर करना है। NEET है वो सबसे पहला पड़ाव है आपके लिए। अगर वहाँ पे अच्छा स्कोर आप कर जाते हो तो आपको इंडिया में एडमिशन मिलना है, इवन गवर्नमेंट कॉलेज के अंदर भी एडमिशन मिलना है। नहीं कर रहे हो, आपके पास बजट अच्छा अवेलेबल है तो आप प्राइवेट कॉलेज में भी एडमिशन ले पाओगे। और अगर वो ऑप्शन नहीं रहता है तो अब्रॉड के काफ़ी सारे ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल है। जिसका कोई भी मार्गदर्शन आपको चाहिए तो आप सीधे हमारे ये दिए गए नंबर के ऊपर कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। एज वेल एज हमारा जो चैट सेक्शन है वेबसाइट के ऊपर, वहाँ पे जाके आप चैट भी कर सकते हैं।
एवं ये वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट भी कर सकते हैं। तो शायद आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों। अगर पसंद आया है तो लाइक करना और शेयर करना ना भूलें। और ये इन्फॉर्मेटिव लगा है आपको वीडियो तो डेफिनेटली ये चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो जो है वो आपके लिए वेट कर रहे हैं आगे। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। Best of luck for the NEET exam. फिर से हाजिर होंगे आपके सामने कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।